दोस्तों नमस्कार। बहुत ही खुशी की बात है मेरे लिए भी, कारण कि मेरे साथ आदरणीय श्रीमान सुरेश जी गोयल साहब विराजमान हैं। यह प्रातःकाल का हेड ऑफिस है सेक्टर चौदह में। पूरे उदयपुर के लोग, राजस्थान के लोग और अब तो यूँ समझो कि भारत के लोग भी जानते हैं कि प्रातःकाल क्या चीज़ है। प्रातःकाल जयपुर से प्रकाशित होता है। प्रातःकाल उदयपुर में प्रातःकाल की नींव आदरणीय सुरेश जी भाई साहब ने रखी थी और प्रातःकाल बॉम्बे से भी प्रकाशित होता है। ये कितनी बड़ी बात है, क्योंकि जिस जमाने में पत्रिका या बड़े-बड़े अखबार आई थी तो उसे पर लगा था कि यार ये एक छोटा अखबार कैसे चलेगा, बट भाई साहब की लेखनी के कारण प्रातःकाल आज भी 25-30 सालों बाद भी यह सर्वोच्च स्थान पर है। आदरणीय भाई साहब, हम तो आपके चरण स्पर्श करते हैं, कारण कि आपसे हम लोगों ने बहुत सीखा है। आदरणीय, क्योंकि आपके अखबार पढ़ पढ़ कर हमसे भी मतलब मन ही मन हमने आपको गुरु मान लिया है, क्योंकि हमारे चैनल्स में भी आपने बहुत बड़ी हेल्प की थी। हम Mewar News channel कैसे चले उसके भी मार्गदर्शक आदरणीय श्रीमान सुरेश जी भाई साहब भी है। आदरणीय भाई साहब, अब सबसे पहले तो चाहूँगा कि नए पत्रकारों के लिए और उदयपुर के लिए दो शब्द कहें, फिर मैं अपनी बात कहूँगा।
नए पत्रकारों के लिए पत्रकारों को कोई किसी मार्गदर्शन की सीख की ज़रूरत नहीं होती है। पत्रकार स्वयं स्फूर्त जो मन में आता है वही करते हैं। लेकिन आज के युग की जो पत्रकारिता है वह पत्रकारिता बहुत बदल गई है, बहुत नया स्वरूप ले चुकी है। और ये बहुत अच्छी बात है कि सोशल मीडिया के रूप में जो एक मंच हमारे समक्ष उपस्थित हुआ है, उसने पत्रकारिता को एक बहुत नया आयाम दे दिया है। एक वक्त था कि जो पत्रकारिता का एक माध्यम था वह कुछ गिने चुने लोगों की बपौती थी। अखबार या चैनलें स्वाभाविक रूप से बहुत ही व्यय साध्य साधन हैं और किसी साधारण व्यक्ति के लिए इन्हें चलाना संभव नहीं है। तो इसलिए आज़ादी के बाद से ही हमारे देश में पत्रकारिता यूँ समझो एक बंधक रही है, सेठों की गुलाम रही है।
बड़े बड़े जो सेठ थे, वही अखबार निकाल पाते थे। और आज भी जितनी चैनलें बड़ी बड़ी हैं, वो चैनलें धन्ना सेठों की ही है। एक आध कोई चैनल जो है, एक पत्रकार ने मेहनत करके खुद खड़ी की होगी तो ऐसी ऐसी गिनती की है। और चूँकि पत्रकारिता सेठों की दासी रही है, और सेठों के लिए पत्रकारिता या उनके पत्र या उनकी चैनल अपना जो व्यवसाय है, अपना जो उद्योग है, उसको चलाने का एक खिलौना रहा है, एक हथियार रहा है। इस वजह से देश के अंदर चाहे कितनी भी अभिव्यक्ति की आज़ादी हो, कितनी भी स्वतंत्रता हो लेखन की, लेकिन जो मीडिया के मालिकों के जो हित थे, वो हित हमेशा सत्ताधारी जो सरकार है या उनके जो हित हैं उनसे जुड़े रहे और इसी वजह से ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ये लिखने की आज़ादी कई कई बार बेमानी हो जाती थी। लेकिन जब से सोशल मीडिया का आगमन हुआ है, ये जो पत्रकारिता चंद लोगों की बपोती बनी हुई थी, धन्ना सेठों की दासी बनी हुई थी, वह सब समाप्त हो गया है। मुझे याद है बहुत अच्छी तरीके से अटल बिहारी वाजपेयी इस देश के प्रधानमंत्री रहे, लेकिन प्रधानमंत्री पद तक पहुँचने के पहले जो उन्होंने तपस्या की, जो संघर्ष किया, उन दिनों में वे इस देश के विपक्षी पार्टी के विपक्ष के बहुत बड़े नेता थे। लेकिन उनको अपनी बात कहने के लिए भी अखबारों के अंदर स्थान नहीं मिलता था। जब उनके खिलाफ गलत आरोप अखबारों में आए दिन छपते थे तो उन्हें अपनी बात कहने के लिए पाठ, इन्हीं अखबारों के पाठकों के मंच का सहारा लेना पड़ता था। तो एक वो युग था और आज एक युग ऐसा है, इस सोशल मीडिया ने जो मंच प्रदान किया है, कोई भी व्यक्ति कितना भी साधारण हो, उसे अपनी बात कहने का अवसर मिलता है, उसे अपनी बात दूर दूर तक पहुंचाने का, एक सेकंड के अंदर वो अपनी बात फेसबुक से, ट्विटर से और अन्य ऐसे उपाध्यायों के माध्यम से पूरी दुनिया में कह सकता है, वो चला जाता है। और इसी वजह से आज मीडिया कुछ कहता है, कोई भी झूठी खबर फैलाता है तो पाँच सेकंड, दस सेकंड के अंदर उसका पर्दाफाश हो जाता है। तो मीडिया को भी अब सतर्क होने की ज़रूरत हो गई है, बहुत सोच समझ करके खबरें देने की आवश्यकता हो गई है। ये तो बात रही मीडिया की। अब आप उदयपुर के बारे में मैं क्या बात कहूँ, उदयपुर मेरा प्राणों से प्रिय स्थान है। मैं दुनिया में कहीं भी रहूँ, उदयपुर को भूल नहीं सकता। उदयपुर मेरे रग रग में बसा है प्राण। लेकिन उदयपुर की दुर्दशा देख करके मुझे बहुत ग्लानि होती है, बहुत पीड़ा होती है। हम बहुत सौभाग्यशाली हैं कि हमारे पूर्वजों ने उदयपुर जैसी एक सुंदर नगरी की रचना की, जिसे देखने के लिए आज दूर दूर से हज़ारों लाखों की संख्या में पर्यटक हमारे पूरे देश से तो आते ही हैं, पूरी दुनिया से पर्यटक यहाँ आते हैं और यहाँ की इस नैसर्गिक सुंदरता का रसास्वादन कर आनंद से आत्मविभोर हो उठते हैं। लेकिन इसमें हमारा कुछ योगदान नहीं है। अफसोस इस बात का है कि आज से 400, 300, 200 सालों पहले हमारे पूर्वजों ने इस नगरी की जैसी रचना की, जैसे स्मारक बनाए, जैसी झीलें बनाई, वही आज भी आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। हमने अपनी तरफ से कुछ नहीं किया। अगर किया है तो सिर्फ इतना कि इन पर्यटकों के आने से जो राजस्व की प्राप्ति होती है उसका दोहन करने के लिए विभिन्न उपाय ज़रूर किए हैं। तो ये जो स्वाभाविक रूप से हमें नगरी मिली है, अगर इसे हम अपनी तरफ से कुछ योगदान करते, मैं आज इस वक्त
बस अब मैं मैं बीच में टोकूँगा।
हाँ बोलो।
अभी क्या क्या केंद्र में भी बीजेपी की सरकार है, नरेंद्र मोदी कह रहा है कि स्मार्ट सिटी बनाई कई सारी, और उदयपुर को भी स्मार्ट सिटी घोषित किया है। तो करोड़ों रुपया स्मार्ट सिटी में इस उदयपुर में आया है और वो मुझे लग रहा है खपरा, पता ही नहीं चल रहा दुनिया को कि वो स्मार्ट सिटी का पैसा कहाँ गया। इसके बारे में आपके कोई व्यूज़ बताइए कि वो स्मार्ट सिटी का पैसा करोड़ों रुपए आ रहा है तो कैसे लगा हुआ, क्योंकि रोज़ सड़कें और धूला उड़ रहा है अभी तो।
<laughs> देखिए, स्मार्ट सिटी का शुरू से मैं विरोधी रहा हूँ। मैं हालांकि हमारे प्रधानमंत्री मोदी के ढेर सारे कार्यों का समर्थक रहा हूँ और मुझ पर तो ये आरोप भी है कि मैं ज़बरदस्त मोदी भक्त हूँ, लेकिन मुझे ये कहने में ज़रा सा भी संकोच नहीं है कि मोदी जी की ये योजना बहुत गलत, बहुत ही मतलब बिना सोचे समझे या यूँ समझिए पता नहीं ये कहाँ से उठा के लाए या किसी में जो है विदेशों से उन्होंने प्रेरणा ली या कुछ भी की। स्मार्ट सिटी की कल्पना करके उन्होंने जो पहले से विद्यमान शहर हैं उनके अंदर अनाप शनाप पैसा खर्च करने का जो बीड़ा उठाया और उसे जो है अंजाम भी दे रहे हैं, उसकी बजाय मैं ये सोचता हूँ, मैं कई मतलब विदेशों में गया हूँ और वहाँ बारीकी से अध्ययन किया है और हमारे देश की जो आधारभूत रचना है उस सबको ध्यान में रखते हुए अगर ये जो पैसा स्मार्ट सिटी में लग रहा है, इस पैसे में कुछ और पैसा भी लगाना पड़ता तो लगाते, और बजाय पहले से सड़े गली व्यवस्था के अंदर और पैसा डालने के, अगर हम जो बड़े बड़े शहर हैं हमारे, उन शहरों के नज़दीक ही सैटेलाइट सिटीज़ बनाते हैं, सैटेलाइट टाउनशिप्स बनाते हैं, एक नई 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 नगरी की रचना करते हैं और पैसा उसमें लगाते हैं, तो मैं मैं ये मैं ये समझता हूँ कि हर शहर को एक बहुत ही आदर्श और बहुत ही सुंदर उपनगर मिल जाता। उदयपुर के भी आसपास ढेर सारे खाली स्थान पड़े हैं और ये सारा पैसा उसकी रचना करने में, उसे विकसित करने में लगाया जाता तो मैं समझता हूँ ज़्यादा सार्थक होता।
नहीं सुरेश जी भाई साहब, मैं आपकी बात का समर्थन करता हूँ, कारण कि स्मार्ट सिटी के नाम पर वही जो लाइटें अपने पहले से लगी थी, चाहे वो हेरिटेज थी, उनको हटाकर फिर कोई डिजिटल लाइटें लगा दी जा रही है, नई नई केबलें लगा दी जा रही है। स्मार्ट सिटी का सारा पैसा सिर्फ धूल के अंदर जा रहा है। तो मुझे तो कहीं भी अभी ये स्मार्ट सिटी दिख ही नहीं रही है साहब। तो क्या होगा इस उदयपुर का फिर?
नहीं, उदयपुर का कुछ कोई कोई जो है ख़राब नहीं कर सकता। उदयपुर के भाग्य के अंदर जो हमारे पूर्वज करके गए हैं क्या, तो बरसों तक उसकी कमाई हम लोग खाते रहेंगे। लेकिन अगर हम कुछ करना चाहते हैं, इस नगर को और और सुंदर बनाना चाहते हैं हम अपनी तरफ से, तो ढेर सारा करने को है। दुनिया के अंदर ऐसे ऐसे पर्यटन स्थल हैं जहाँ का न तो कोई इतिहास है, जहाँ न कोई स्मारक है, न कोई देखने की जगह है, लेकिन उन्होंने पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए इतने कृत्रिम उपादेय स्थापित कर लिए हैं, बना लिए हैं कि ढेर सारे टूरिस्ट वहाँ उमड़ पड़ते हैं। तो हमारे यहाँ तो इतिहास है, स्मारक हैं, प्राकृतिक स्थल हैं, उन्हें देखने के लिए जो जनता आती है, उन्हें अगर साथ के साथ इस तरह के कृत्रिम उपादेयों की स्थापना करके मनोरंजन के रूप में बहुत कुछ आनंद करने को मिल जाए तो यहाँ आने वाले पर्यटकों की संख्या और कई गुना बढ़ सकती है। आप देखिए कि हमने किया क्या है। इस उदयपुर शहर में जो देखने आते हैं लोग, उसे जो जो चीज़ें देखने की उसमें हमारा कोई योगदान नहीं है। अब इतनी सुंदर हमारे यहाँ झीलें हैं। कोई और किसी और देश में अगर ये झीलें होती तो इस झीलों के किनारे किनारे मेरे ख्याल से एक ट्रेन चली, ट्रेन छोटी सी ट्रेन चलती है। उस ट्रेन में बैठकर लोग पूरी झील का चक्कर लगा लेते हैं और झीलों का रसास्वादन कर लेते हैं। हमारे यहाँ सज्जनगढ़ जैसा इतना शानदार स्थान स्थल है और संजय सज्जनगढ़ की जो पहाड़ी है उसके समानांतर एक और पहाड़ी है। हमने सज्जनगढ़ में क्या किया? कुछ नहीं किया। आपको कुछ करना है तो सज्जनगढ़ के बाहर जो समानांतर पहाड़ी है उस पहाड़ी पर एक पर्यटक स्थल बना दो और दोनों को रोप वे से जोड़ दो। इस तरह के ढेर सारे कार्य हैं जो कृत्रिम रूप से किए जा सकते हैं। अब आप देखिए प्रताप गौरव केंद्र की स्थापना की गई, ये बहुत बढ़िया विचार है और इसको जितना योगदान दिए, अपना सहयोग दिया जाए इसके विकास के अंदर, इसको जितना अच्छा बनाया जाए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन पूरे मन से कोई काम नहीं किया जाता ना, क्योंकि एक बार जो काम होता है वो काम शताब्दियों तक चलता है। अब मुझे इस बात का बड़ा तकलीफ है कि महाराणा प्रताप की जो मूर्ति की स्थापना की गई वो पहाड़ की चोटी पर नहीं की गई। महाराणा प्रताप की जो मूर्ति लगाई गई है वो, हाँ, प्रताप गौरव में मैंने मैंने कई बार अपनी व्यथा व्यक्त भी की थी, लेकिन कोई अगर ज़मीन नहीं दे रहा है तो महाराणा प्रताप के लिए अगर कोई ज़मीन नहीं दे, इससे आश्चर्य की और इस इससे ज़्यादा शर्मनाक बात तो कोई हो ही नहीं सकती।
ये प्रताप गौरव की बात।
प्रताप की मूर्ति अगर चोटी पे होती है और चोटी पे जाने के लिए कोई रोप वे हो, कोई ऐसे आ, आ, आधुनिक संसाधन हो जिनसे पर्यटकों का जो है मज़ा दुगुना हो जाए, तब तो कोई बात भी होती है। तो ऐसा करने के ढेर सारे यहाँ कारण हैं, लेकिन अब तकलीफ़ इस बात की है कि मोहन लाल जी सुखाड़िया जैसा व्यक्ति इस दे हमारे यहाँ का प्रधान मुख्यमंत्री रहा और उन्हें ज़्यादा वक्त नहीं मिला। ढेर सारे लोग अपने आप को सुखाड़िया का मतलब जो है सेकंड सुखाड़िया मानते हैं, लेकिन कर, न तो उनकी कोई दृष्टि है न कोई उनका विचार है, बस वो चुनाव जीतते हैं और मंत्री पद भोगते हैं। इसके अलावा शहर की सुंदरता के लिए, इसके पर्यटन विकास के लिए न तो उनके पास कोई विचार है न कोई संकल्प है।
दोस्तों, ये बात सही है कि जो भाई साहब कह रहे हैं कि स्वर्गीय मोहनलाल जी सुखाड़िया का बहुत बड़ा आईक्यू था। मोहनलाल जी जब हमारे राजस्थान के मुख्यमंत्री हुआ करते थे तो कई सारे, चाहे वो कृषि महाविद्यालय हो, कई सारे कॉलेज हो, रेलवे हो, रेलवे का सारा ट्रेनिंग सेंटर है जिसको रेलवे ट्रेनिंग सेंटर कहते हैं, उनके ज़माने में स्वयं के रहते हुए उन्होंने बहुत बड़ा सुखाड़िया सर्कल बना दिया। और मैं तो जहाँ तक समझता हूँ कि जो मोती मगरी पर महाराणा प्रताप की स्टेचू स्थापना स्थापना की, वो भी शायद मोहनलाल सुखाड़िया की देन है।
नहीं, वो तो प्रताप स्मारक समिति है, जैसे अपने प्रताप गौरव केंद्र की स्थापना हुई ना एक समिति के माध्यम से, तो ऐसे ढेर सारे कार्य हैं करने को, तो उनको कोई प्रोत्साहन मिलना चाहिए, सरकार की तरफ से भी कार्य होना चाहिए। लेकिन अब हमारे यहाँ ये एक ले दे करके एक यही कार्य रह गया है कि चुनाव लड़ो, चुनाव जीतो, सत्ता भोगो, फिर चुनाव लड़ो, चुनाव जीतो, सत्ता भोगो। कभी ये पार्टी, कभी वो पार्टी। एक बार ये पार्टी आएगी, इन्होंने मज़े लूट लिए, फिर दूसरी पार्टी आएगी, वो मज़े लूट लिए, मतलब ये बपोती हो गई इनकी। हाँ ठीक है भाई, पाँच साल तुम राज कर लो, अगले पाँच साल हमारे हैं। तो इसमें जनता पिस रही है। हमारे देश ने इन दोनों पार्टियों की बीमारी जब देखी कि भाई कभी ये, कभी नागनाथ तो कभी सांपनाथ, तब एक जो है दलविहीन राजनीति का संकल्प आया। और ऐसा संकल्प लेकर के अन्ना हजारे और केजरीवाल जैसे लोग जब दिल्ली के अंदर आंदोलन किया तो पूरे देश ने उनका समर्थन किया। लेकिन वो लोग भी सत्ता के लालची निकले और सत्ता जब उनके हाथ में आई तो तमाम सत्ता <laughs> सत्ताधारियों से ज़्यादा लंपट वो निकल गए।
तमाम सत्ताधारियों से ज़्यादा लंपट केजरीवाल जी निकल गए, क्योंकि हम सब टीवी में देख रहे हैं, समाचार देख रहे हैं, क्या हालात है। आदरणीय साहब, दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ श्रीमान सुरेश जी गोयल से। सुरेश जी गोयल पूरे राजस्थान के वरिष्ठ पत्रकार हैं। राजस्थान की बात इसलिए कर रहा हूँ कि आप जितना आईक्यू, ये तो हमारे उदयपुर के हैं, बट पत्रकारिता में इनके बहुत बड़े बड़े आईक्यू हैं। आदरणीय साहब, मैं चाहता हूँ कि जैसा कि हम अखबारों में पढ़ रहे हैं, पता चल रहा है कि लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ होने चाहिए। क्या आप इससे सहमत हैं? और अगर एक साथ होंगे तो जनता को क्या फ़ायदा मिलेगा? लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ होने चाहिए या नहीं होना चाहिए?
नहीं, ज़रूर होने चाहिए, ज़रूर होने चाहिए, लेकिन ये बहुत बड़ा कार्य है, बहुत आसानी से ये हो नहीं पाएगा, क्योंकि इसके लिए सबसे पहले हमें संविधान संशोधन की आवश्यकता होगी।
क्योंकि हमारा जो अभी जन प्रतिनिधित्व का कानून है, उसके अंदर ऐसी व्यवस्था करनी होगी कि विधानसभा, लोकसभा चुनाव का कार्यकाल स्थायी हो। विधानसभा, लोकसभा जो भी चुनी जाती है, वो पाँच साल के लिए चुनी जाएगी। पाँच साल बाद नियत तिथि को चुनाव होगा, वह तिथि का निर्धारण होगा। अब सारे देश के अंदर विधानसभा, लोकसभा के एक साथ चुनाव हो गए, तब आप ये सवाल कर सकते हैं कि किसी विधानसभा के अंदर मध्यावधि चुनाव की स्थिति आ गई, तब क्या होगा? तब वहाँ चुनाव करना, कराना पड़ेगा बीच में, तो ये सारा क्रम वापस टूट जाएगा। तो इसके लिए भी संविधान संशोधन करके हमको व्यवस्था करनी होगी कि जो विधानसभा पाँच साल के लिए चुनी गई है वो पाँच साल के लिए रहेगी। या तो जो बहुमत का आंकड़ा इधर उधर हो जाता है दल बदल की वजह से और संवैधानिक स्थिति हो जाती है बीच में, मध्यावधि चुनाव की परिस्थितियाँ उत्पन्न करने हो जाती है, तो उसे टालने के लिए किसी भी तरीके से जो मुख्यमंत्री है वह रिसाइन करे, नया मुख्यमंत्री बने, नए गठजोड़ बने, कुछ भी बने, और ये संभव नहीं हो तो जो शेष कार्यकाल है उसमें राष्ट्रपति शासन हो। मध्यावधि चुनाव बीच में करा दिए तो सारा क्रम खत्म हो जाएगा। तो ये सारी व्यवस्थाएँ संविधान संशोधन के तहत होगी और संविधान संशोधन तब तक नहीं हो सकता जब तक कि जो है राज्यसभा के अंदर जो सत्ताधारी पार्टी है उसका बहुमत हो। और मैं नहीं समझता कि अभी वर्तमान की जो परिस्थितियाँ हैं, क्योंकि अभी जो चुनाव एक उद्योग हो गया है, चुनाव हर साल होते हैं, कभी यहाँ कभी वहाँ, तो उससे जो पैसा आता है वो उससे उससे न जाने कितने नेताओं की रोजी रोटी चलती है। अगर ये पाँच साल में एक हो गया तो इन सब की दुकानें बंद हो जाएगी बेचारों की, तो ये होने नहीं देंगे। आज चाहे कितनी भी बात कर रहे हों, लेकिन ये होने नहीं देंगे कि पाँच साल तक इस देश के अंदर कोई चुनाव ही नहीं हो तो बेचारे भूखों मर जाएँगे, सब भूखों मर जाएँगे इस चुनाव की दुकान चलाने वाले लोग। तो हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, मैं स्वागत करूंगा इस बात का। एक देश, मोदी जी ने देश को नई दिशा दी है और वो अगर इस कार्य को संपन्न करने में सफल होते हैं तो बहुत बहुत देश के लिए बहुत सौभाग्य की बात होगी।
दोस्तों, सुरेश जी भाई साहब को हम आज से अगर 20 साल पहले, 25 साल पहले भी प्रातःकाल अखबार उदयपुर शहर के लोग पढ़ते थे, तो प्रातःकाल के अखबार पढ़े बिना व्यक्ति अपने दिन व्यक्ति तो अच्छा नहीं करता, चाहे वो प्रातःकाल कहीं भी हो, ऑफ़िस में हो, पड़ोसी का हो, मांग मांग के हम पढ़ते थे। सुरेश जी भाई साहब उस ज़माने में जबकि टीवी भी नहीं आए थे, टीवी नहीं थे तब भी ये फॉरेन जाते थे, इंग्लैंड जाते, लंदन जाते और वहाँ से डेली की डेली वहाँ की रिपोर्टिंग उदयपुर की जनता को कराते और उनका एक पूरा मतलब पेज होता था। आज तो क्या हम लोग टीवी के ज़रिए बीबीसी देख रहे हैं, डिस्कवरी देख रहे हैं, कई सारे चैनल में पूरी इंडिया या वर्ल्ड की न्यूज़ें मिल रही है, लेकिन उस ज़माने में सुरेश जी भाई साहब अब फॉरेन तक जाते थे और वहाँ से भाई साहब ये ख्याल आपको कैसे आया कि आप वहाँ से रिपोर्टिंग जहाँ भी आप जिस भी विदेश में घूमते हैं वो यहाँ छप जाता था दूसरे दिन?
कई। <laughs> भाई साधन है। उस वक्त फैक्स मैं 1984 के अंदर जब मैं अमेरिका गया था पहली बार तो वहाँ फैक्स देखा था मैंने। तो मैं आश्चर्यचकित हो गया था कि ये आप इधर से कागज़ डालो और उधर उदयपुर में निकल जाएगा। तो मैं, मैंने उसका भरपूर उपयोग किया। मैं लिख करके फैक्स कर देता था, यहाँ मिल जाता था और छप जाता था। तो दिन प्रतिदिन प्रगति होती गई और जो कम्युनिकेशन है उसके अंदर और ज़्यादा सुविधा होती रही, तभी ये संभव हुआ।
एक जानकारी और चाहूँगा, जैसे कि आपने कहा कि अब मीडिया, सोशल मीडिया तो ही है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी बहुत फांपू कर लेता है, कभी पता ही नहीं चलता कि क्या बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा है। और शाम को तो वो क्या, कोई खबर दिखा देता है, फिर सुबह तो और शाम को वो खेत प्रकट कर लेता है और कई सारे बवाल मच जाते हैं। और जो अखबार की विश्वसनीयता है, मतलब अखबार को जिस पर जिस तरह से लोग भरोसा करते हैं, हाँ, मैं समझता हूँ कि अखबार की न्यूज़ को कोर्ट में भी चैलेंज होता है और कोर्ट भी मान्य होती है, तो इसके पीछे क्या कारण है?
देखिए, ये जो दोनों माध्यम हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का और प्रिंट मीडिया का, इन दोनों में बेसिक जो अंतर है, मूल अंतर है, वो ये है कि प्रिंट मीडिया को अपनी बात कहने के लिए समय मिल जाता है। प्रिंट मीडिया रोज़ सुबह निकलता है तो उसको सुबह रात को छपता है, तो रात को जब तक वो छपने जाता है, एक घटना दिन को घटती है और शाम तक उस घटना के जो असलियत के बारे में, उसके विभिन्न पक्षों के बारे में सारी खबरें आ जाती है। फिर जो संपादक होता है, उस संपादक को उस घटना के ऊपर विचार करने का मौका मिल जाता है। उस घटना को कैसे प्रस्तुत करना है, उसके बारे में मंथन हो जाता है। जो संपादक गण हैं, वो आपस में विचार विमर्श कर देते हैं। कई बार जो संवेदनशील घटनाएँ जैसे दंगे वगैरह होते हैं, उनकी उनकी घटनाएँ होती है तो उसको किस रूप में दिया जाना चाहिए, इस पर विचार हो जाता है। मुझे अच्छी तरीके से याद है जब हम इस तरह की घटनाएँ दंगों वगैरह की होती थी तो हम प्रयत्न पूर्वक ये को मतलब जो है ध्यान रखते थे बिल्कुल कि कोई ऐसी बात अखबार में नहीं चली जाए जिससे उत्तेजना फैल जाए, जिससे और लोग भड़क जाएँ। तो ये प्रिंट मीडिया को ये सुविधा मिली है कि वह सोच समझ करके खबर छापे। लेकिन यह सुविधा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में तो जो घटना स्थल पर ग्राउंड ज़ीरो जो नाम दे दिया ना इन्होंने, ग्राउंड ज़ीरो, वो ग्राउंड ज़ीरो से रिपोर्टिंग होती है। वहाँ जो रिपोर्ट करने वाला है, वह कितना विचारशील व्यक्ति है, उसे अपनी दायित्वों का कितना एहसास है, वो जो घटना की रिपोर्ट करता है, वो तो सीधे जो उसको आसपास के लोगों ने जो बताया, वो सीधे वो बोल देता है और वो जो बोल रहा है वो सीधा जनता को प्रसारित हो रहा है। उसमें कहीं संपादकीय विचार नहीं आ रहा है। सीधा घटना स्थल से आदमी रिपोर्ट कर रहा है और जनता तक जा रहा है। भाई ये जो बोल रहा है उसके अंदर उसकी भाषा कैसी है, वो जो बोल रहा है वो कोई घटनाएँ मतलब जो है संवेदनाएँ भड़काने वाली बात तो नहीं है। तो ये जो अंतर है, इस अंतर की वजह से ये स्थिति, स्थितियाँ उत्पन्न होती है कि बाद में जा कर के और ये इस तरह का ये करना पड़ता है। और दूसरा एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर जो सबसे जो है बहुत भारी सिरदर्द के रूप में जो बात लोगों को महसूस हो रही है वो ये हो गई है कि रोज़ शाम को ये चंद पाँच सात लोगों को इकट्ठा कर लेते हैं और उनसे बहस करवा लेते हैं। वो लोग जो चाहे ऐसे मामूली लोग होते हैं जिनको न तो कोई ज़्यादा नॉलेज होती नहीं है और उनसे हर विषय पर मतलब कभी कभी तो विज्ञान के ऊपर और इंजीनियरिंग के ऊपर ऐसे विषयों पर भी इन लोगों से बहस हो जाती है। और तो अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बजाय इसके कि हर के, हर पार्टी के एक आदमी को बुला करके, बिठा करके उसकी राय जाने। अब एक विशेष पार्टी का व्यक्ति है तो वो अपनी ही पार्टी की बात करेगा ना, उसकी निष्पक्ष बात तो हो नहीं सकती।
सर, एक नई सॉरी सॉरी एक नई चीज़ और आ रही है आजकल भारत पाकिस्तान के संबंध में। तो जितने भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है आ, पाकिस्तान से तक दो चार आदमी को ऑनलाइन ले लेते हैं और वो पाकिस्तानी नागरिक या पाकिस्तानी का सेना का कोई रिटायर अधिकारी वो भारत के खिलाफ इतना बकवाता बकवास बोलता है, तो क्या वो उचित है क्या कि वो वहाँ से अपने भारतीय जनता को संबोधित करे?
नहीं नहीं, बिल्कुल भी उचित नहीं है। आप बुलाओ उनकी राय, जहाँ तक उनकी राय है सुनो, लेकिन वो अगर नफरत फैला रहे हैं, नफरत फैला रहे हैं तो आप उनको रोको ना, आप उनको रोको, उनको म्यूट कर दो, उनकी आवाज़ बंद कर दो, और उनको बुलाने की ज़रूरत क्या है? मैं भारत में कोई विशेषज्ञों की कमी है क्या? आप भारतीय विशेषज्ञों को बुलाओ, बजाय ये ठुकराए हुए राजनेता हर पार्टी के, जिनको जिनका मतलब एक नगरपालिका का चुनाव, मोहल्ला के चुनाव तक जो है लड़कर जीतने की जिनकी औकात नहीं है, ऐसे लोगों को बिठा देते हैं। अब आप देखिए, जो ये बहस करते हैं टीवी पर, दस लोगों के अंदर आठ लोग तो ऐसे होते हैं जिनकी संसद में कुल जमा, जिनकी स्ट्रेंथ एक परसेंट, दो परसेंट भी नहीं है, पाँच परसेंट भी नहीं है, और वो देश की बातें करते हैं और वो ज्ञान बगाड़ते हैं। तो
दुख की बात है कि कई सारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के न्यूज़ चैनल पाकिस्तान के लोगों को या कोई रिटायर अधिकारियों को पाकिस्तान के, भाई उनकी संपत्ति तो पाकिस्तान में रहेगी, लेकिन वो हिंदुस्तान के चैनलों पर लाइव दिखाते हैं और और हम मन मार के रह जाते हैं कि यार इन पाकिस्तानियों को हम क्या करें, जिसको दिखाना भी नहीं चाहिए। आदरणीय भाई साहब, ये पेट्रोल लगातार बहुत बढ़ रहा है, पूरी जनता त्राही त्राही कर रही है, भारत सरकार का मामला है, बट पेट्रोल के लिए क्या करें, कहाँ कैसे ये पेट्रोल में आग जो लग रही है, और विपक्षी पार्टी भी वो भी उसको
ऐसा है, देखो विपक्षी और पक्षी ये कोई ये कोई मानदंड नहीं है, क्योंकि जो विपक्षी पार्टियां हैं उन्होंने बरसों तक राज किया है, तो वो विपक्ष में होने के कारण अपनी जिम्मेदारी से वंचित नहीं हो सकते। सवाल ये है कि ये पेट्रोल एक दुधारी गाय हो गया है, ये सत्ता न, सत्ता नशीन पार्टियों के लिए एक दुधारू गाय हो गया है। जो विपक्षी पार्टी अभी केंद्र के अंदर है वो कई राज्यों के अंदर उनकी सरकारें हैं, है कि नहीं? तो ये किसी एक पर जिम्मेदारी नहीं डाल डाल सकते। सवाल ये है कि आज जो पेट्रोल का आप पैसा दे रहे हो वो आधा पैसा कर में जा रहा है, टैक्स में, पेट्रोल। तो राज्य सरकार का कर अलग है और केंद्र सरकार के कर अलग है। तो भाई दे दोहरे टैक्स क्यों दें? अभी मोदी जी का और केंद्र सरकार का ये बयान आता है कि वो जीएसटी के क्षेत्र में इसको लाना चाहते हैं, तो जीएसटी के क्षेत्र में लाने के लिए राज्य सरकारें अगर इस पर सहमत नहीं होगी तो जीएसटी के क्षेत्र में नहीं आ सकता।
जिस दिन पेट्रोल जीएसटी के अंतर्गत आ जाएगा, उस दिन पेट्रोल की कीमतें बहुत कम हो जाएगी। उसके लिए राज्य सरकारों का सहमत होना ज़रूरी है। राज्य सरकारें सहमत नहीं है क्योंकि उनकी भारी कमाई जाती है। पेट्रोल एक ऐसी चीज़ है जो हर गरीब से गरीब और अमीर से अमीर व्यक्ति का उपभोग के उपभोग में आती है और उसके ऊपर आप करारोपण करते हैं। तो वो को कौन छोड़े? जिस दिन ये राज्य सरकार ने छोड़ने को तैयार हो जाएगी, उस दिन ये जीएसटी में आ जाएगा तो बहुत फ़ायदा हो जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, ये थे श्रीमान सुरेश जी गोयल साहब। सुरेश जी गोयल साहब कई सारे पत्रकारों के गुरुजी हैं, उनसे शिक्षा ली हुई है। मैं तो हुई हूँ खैर इस बारे में, लेकिन ढेर सारों। बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब, आपका आशीर्वाद बना रहे।
बहुत बहुत मेवाड़ चैनल के सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।
Thank
बहुत खुशी की बात है कि छोगालाल जी जैसे व्यक्ति का मनोरंजन और उनका, उनकी बातें सुनने को रोज़ मिलती है। <laughs> बहुत बहुत शुक्रिया।
thank you sir, thank you.